तो जो व्यक्ति अपने जीवन में माँ बाप की सेवा करते हैं, धर्ममय आचरण करते हैं, नीतिमय जीवन जीते हैं और भगवान पर भरोसा रखते हैं, तो निश्चित उनके घर पर भगवान या शुद्ध भक्तों का जन्म होता है। हमारा क्या है ना, डिवोटी तो है लेकिन हम भगवान पर भरोसा नहीं रखते हैं, और भगवान पर भरोसा नहीं रखना ये आसुरी वृत्ति है। असुरों का क्या होता है कि बस हम कैसे ले लें, हम कैसे किसी से कोई वस्तु ले लें, हम कैसे किसी से छल कपट करें, ये ये आसुरी वृत्ति है। परंतु भक्तों, भक्त की वृत्ति जो होती है वो भगवान पर भरोसा रखते हैं। एक बार असुरों ने ब्रह्मा जी से कहा कि ब्रह्मा जी, आप और आपके भगवान विष्णु देवताओं का ही पक्ष लेते हैं, सदैव देवताओं की रक्षा करते हैं, देवताओं के पक्ष में रहते हैं, हमारे पक्ष में आप कभी नहीं रहते हो, हमें आप कभी नहीं जिताते हो। ब्रह्मा जी ने कहा ऐसा नहीं है, वे शरणागत हैं और उनके अंदर दूसरों को देने की भावना है, उनके अंदर विश्वास है, श्रद्धा है, आपके अंदर नहीं है। असुरों ने कहा हमारे अंदर भी शरणागति है, हमारे अंदर भी दूसरों को देने की भावना है। ब्रह्मा जी ने बहुत समझाया, असुर नहीं माने। तब ब्रह्मा जी ने कहा कि ठीक है, आ, कल हमारे घर पर दावत रखते हैं, भोजन रखते हैं, देवताओं को भी बुलाऊंगा, आपको भी बुलाऊंगा, आप हमारे घर पर भोजन करने आइएगा और फिर हम देखेंगे कि कौन महान है कौन महान नहीं है। देवता और दानव दोनों ब्रह्मा के घर पर भोजन करने पहुंचे। बहुत सुंदर स्वादिष्ट भोजन था। अब उसमें भी असुरों ने कहा कि पहले हम भोजन करेंगे। ब्रह्मा जी ने कहा ठीक है, देवता वेट करेंगे, पहले आपका भोजन। सारे असुरों को लाइन में बिठा दिया और भोजन में बहुत सुंदर सुंदर पूड़ी पकवान अनेकों प्रकार के आइटम परोसी। लेकिन ब्रह्मा जी ने कहा देखो कि भोजन तो आपको मिलेगा, लेकिन एक शर्त यह है कि सबके हाथों में सबके हाथों में दोनों हाथों में एक लकड़ी बांधी जाएगी, रस्सी से लकड़ी बांधी जाएगी ताकि ये हाथ मुड़े नहीं, ऐसे हाथ मुड़े नहीं वैसे। तो सारे असुरों के दोनों हाथ बांध दिए गए और फिर कहा कि भोजन करो। थाली में बहुत सुंदर, लेकिन हाथ सीधा। भोजन पकड़ तो लेते थे लेकिन लेकिन ये मुड़ नहीं मुड़ने के कारण वो मुंह में नहीं जाता था। अब असुर तो असुर हैं, रसगुल्ले को ऐसे लेकर ऐसे उड़ाने लगे, उड़ाकर फिर आया तो आया, लेकिन नहीं आया तो सिर पर गिरा, किसी अन्य के सिर पर।
वहां पर कीच मच गई, लेकिन कोई असुर ठीक से खा नहीं पाया। तब असुरों ने कहा ठीक है भाई हमारा हो गया। देवताओं का टर्न आया, देवताओं को बिठाया, भोजन परोसा। असुर चिल्लाने लगे, इसके हाथ बांधो, हमारे हाथ बांधे थे वैसे इनके हाथ बांधो। ब्रह्मा जी ने कहा शांति रखो, सबके हाथ बांधे जाएंगे। सारे देवताओं के हाथ बांधे गए असुरों की तरह। और असुर कहने लगे अब खाना शुरू करो, अब खाओ, हम भी देखते हैं आप कैसे खाते हो। तब देवताओं ने एक दूसरे को इशारा किया और सारे देवता एक दूसरे के आमने सामने बैठ गए। और अब क्या करते थे, देवता सामने वाले की थाली से कुछ भोजन उठाते और अन्य देवता के मुख में रखते। सामने जो बैठा होता था ये इसकी थाली में भोजन उठाकर इसके मुख में रखते। इस प्रकार करते हुए एक दूसरे को खिलाते हुए सभी देवताओं ने पेट भर और आराम से भोजन कर लिया। ब्रह्मा जी ने असुरों को समझाया, पता चला देवताओं में दूसरों को खिलाने की भावना है, देवताओं में दूसरों को देने की भावना है। जिनकी भावना दूसरों को खिलाने की, दूसरों को देने की होती है, भगवान सदैव उनका पक्ष लेते हैं, उनकी रक्षा करते हैं। और जिनकी भावना स्वयं भोग भोगने की होती है, ईश्वर कभी भी उनका पक्ष नहीं लेते।